Hello students, welcome to Amazon Academy. आज हम लोग एक इंपॉर्टेंट ट्रिक डिस्कस करने जा रहे हैं which is connected to the topic carboxylic acid. और एक मॉलिक्यूल में अगर एक से ज़्यादा COH हैं, एक से ज़्यादा carboxylic acid functional group present हैं, तो उन पर हीटिंग करने पर क्या प्रोडक्ट बनते हैं, ठीक है, उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। So the topic is the heating effect, the products formed on heating on dicarboxylic acid. अब इस डाई कार्बोक्सिलिक एसिड हीटिंग इफेक्ट को हम ट्रिक के फॉर्म में कन्वर्ट करें और बड़ा सिंपल सा वर्ड आपको याद रखना है, ओम्स गैप। क्या याद रखना है? ओम्स गैप, ठीक है। तो ओम्स गैप से हम इसको सॉल्व करेंगे और ठीक है, O M S O M S G A P, Ohm's gap, ये याद रखना है। तो ओ से अगर हम देखें तो इसको इस नंबर में कन्वर्ट कर दो, zero one two three four and five. तो जीरो रिप्रेजेंट कर रहा है कि दो COH के बीच में, दो COH के बीच में एक भी कार्बन एटम नहीं है, जीरो कार्बन एटम्स, ठीक है। और जीरो कार्बन एटम है तो इसको रिप्रेजेंट करेंगे O से। ये शॉर्ट फॉर्म में मैंने लिखा है, लेकिन इसका जो नाम है मॉलिक्यूल का वो है ऑक्सैलिक एसिड। ये कार्बोक्सिलिक एसिड है, डाई कार्बोक्सिलिक एसिड है, और इसको हम क्या बोलते हैं? Oxalic acid. अगर एक कार्बन एटम अगर बीच में रहता है तो हम उसमें शॉर्ट में हमने लिखा हुआ है ओम्स गैप में एम, और इसको याद रखने के लिए हमने लिखा है ओम्स गैप। तो एम रिप्रेजेंट कर रहा है यहां पर मैलोनिक एसिड। आप देख रहे हो कि अगर एक कार्बन एटम बीच में है तो जो कार्बोक्सिलिक एसिड होगा, डाई कार्बोक्सिलिक एसिड, उसका नाम क्या होगा? Malonic acid. वैसे ही अगर दो कार्बन एटम होंगे तो उसको बोलेंगे हम एस सक्सीनिक एसिड, तीन कार्बन एटम होंगे तो उसको बोलेंगे हम जी ग्लूटारिक एसिड, चार कार्बन एटम होंगे तो उसको बोलेंगे हम ए एडिपिक एसिड, और पांच कार्बन एटम होंगे तो उसको हम बोलेंगे पीमेलिक एसिड। तो एक एक करके मैं इन पे हीटिंग इफेक्ट आपको समझाता हूं, ठीक है। पहले मैंने आइडेंटिफाई करवाया कि ओम्स गैप क्या है। O oxalic, M malonic, S succinic, G glutaric, A adipic, P pimelic. Zero carbon atom oxalic, one carbon atom malonic, two carbon atom succinic, three carbon atom glutaric, four carbon atom adipic and five carbon atom pimelic, ठीक है। तो जीरो या वन कार्बन एटम जब होते हैं तो हम हीट करते हैं तो इससे CO2 का लॉस होता है। किसका लॉस होता है? CO2 का। टू और थ्री कार्बन एटम जब बीच में होते हैं तो हीट करने पर वाटर मॉलिक्यूल का लॉस होता है। किसका लॉस होता है? H2O का। और अगर चार या पांच कार्बन एटम अगर बीच में होते हैं और हम हीट करते हैं तो दोनों का लॉस होता है। किसका? CO2 का भी लॉस होता है और H2O का भी लॉस होता है, ठीक है। तो ये हमें ध्यान रखना है। पहले दो में CO2 का लॉस, दूसरे दो में वाटर का लॉस, और दूसरे आगे अगले दो में CO2 और वाटर दोनों का लॉस होता है, ठीक है। Ohm's gap, oxalic, malonic, succinic, glutaric, adipic, pimelic, ठीक है। हम आते हैं इस पर, जैसे कि मैंने यहाँ क्वेश्चन के फॉर्म में दे दिया। जीरो कार्बन एटम बेटा बीच में है। जीरो कार्बन एटम मतलब क्या बोलेंगे? ओ। ओ मतलब क्या? Oxalic acid.
और मैंने आपको सिखाया कि जीरो या वन कार्बन एटम बीच में है तो किसका लॉस होगा? CO2 का लॉस होगा। और CO2 का लॉस होगा तो हम इसको ऐसे मेंशन कर दें CO2, और जो दूसरा प्रोडक्ट यहां पर बनेगा वो बनेगा HCOOH, that's it. ठीक है, तो हमें बिल्कुल सिंपल तरीके से करना है। अगर जीरो कार्बन एटम जैसे इसमें है या वन कार्बन एटम अगर बीच में है तो किसका लॉस कराना है? CO2 का लॉस कराना है। ठीक है, सेकेंड क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल है, एक कार्बन एटम बीच में आ गया तो इसको हम क्या बोलते हैं? Malonic acid. अब ये ट्रिक से आपको नाम भी याद होते जा रहे होंगे। और अगर दो कार्बन मतलब दो COH के बीच में केवल एक कार्बन एटम है तो मैंने बोला कि जीरो या वन है तो लॉस किसका होगा? CO2 का। और जो प्रोडक्ट यहां पे बनेगा वो क्या बनेगा? CH3 C double bond O O H, acetic acid. तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, जो प्रोडक्ट यहाँ पे बनेगा वो बनेगा एसिटिक एसिड। ठीक है, आप CO2 को बाहर कर दीजिए, H को यहाँ ज्वाइन कर दीजिए, CH3COH बना दीजिए। सिमिलरली यहाँ पे आप CO2 को बाहर कर दीजिए, H को यहाँ ज्वाइन कर दीजिए, HCOH बना दीजिए। तो बेटा बताओ इसका नाम क्या है? So this carboxylic acid is known as formic acid. So this is what formic acid. तो ये दो बातें हुई। अब हम देखें तो बहुत सिंपल हो गया, इस मॉलिक्यूल का नाम तो हमें नहीं पता, हम आईयूपीएसी नाम जरूर लिख सकते हैं इसका, लेकिन कॉमन नेम हमें नहीं पता क्योंकि यहाँ पर कार्बन एटम तो एक है और ये पूरी साइक्लिक रिंग है। तो हमारी ट्रिक पर हम आ जाएं। ट्रिक ये कहती है कि दो COH के बीच में एक कार्बन एटम अगर है तो उसको क्या बोलेंगे हम, या उसमें जब हीट करेंगे तो क्या बनेगा? CO2 बनेगा। ठीक है, और क्या बन जाएगा यहाँ पर? ये कंपाउंड बन जाएगा, COH यहाँ पर आ जाएगा। अंडरस्टूड स्टूडेंट्स? इस कंपाउंड का नाम है साइक्लोहेक्सेन कार्बोक्सिलिक एसिड और इस कंपाउंड का नाम है साइक्लोहेक्सेन वन वन डाई कार्बोक्सिलिक एसिड। पर ट्रिक काम कर रही है, दो COH के बीच में एक कार्बन है तो CO2 का लॉस करा देंगे। ठीक है, नेक्स्ट आप देखोगे क्वेश्चन नंबर फोर में दो COH के बीच में, दो कार्बोक्सिलिक ग्रुप के बीच में दो कार्बन एटम है। तो मैंने बोला आपसे कि दो या तीन अगर हैं तो यहां पर लॉस होगा किसका? वाटर मॉलिक्यूल का, H2O का लॉस होगा। तो यहां से H2 molecule को बाहर कर दीजिए और H2O molecule को बाहर करोगे तो यहां बन जाएगा क्या? अनहाइड्राइड बन जाएगा। एनहाइड्राइड मतलब क्या? It is formed by the loss of what? Water molecule. ठीक है, सो this is anhydride. Water को आप निकाल दीजिए, ऑक्सीजन को कार्बन से जोड़ दीजिए, ये बन जाएगा। ठीक है, तो बड़ी इंटरेस्टिंग ट्रिक है। जो भी कार्बोक्सिलिक एसिड है, ये डाई कार्बोक्सिलिक एसिड, उसका ये क्या होगा? अनहाइड्राइड होगा। ठीक है, ऐसे मॉलिक्यूल्स को क्या कहा जाता है? अनहाइड्राइड कहा जाता है।
अब हम एक और क्वेश्चन इसमें देखते हैं। ये बड़े इंटरेस्टिंग कंपाउंड्स होते हैं। ये जो डबल बॉन्ड है ये ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो कर रहा है, और ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो कर रहा है अगर दोनों COH same side में है तो ये ज्योमेट्रिकल आइसोमर का कौन सा फॉर्म है, ये सिस फॉर्म है। इस मॉलिक्यूल का जो नाम है that is maleic acid, maleic acid, ठीक है। फिर आप बोलोगे कि सर आपने जो ट्रिक बताई थी उसके हिसाब से ये क्या है, तो वो कंपाउंड्स जो मैंने बताई थी जो ट्रिक, वो सिंपल कंपाउंड्स के लिए है, ठीक है। जो सिंपल कंपाउंड्स होते हैं उनके लिए हम ट्रिक लगाते हैं। जैसे अगर दो कार्बन एटम बीच में है और ये सिंपल कंपाउंड है, तो हमने जो ट्रिक लिखी थी उसके हिसाब से O M S G A P ये आना चाहिए। तो जीरो कार्बन और वन कार्बन ऑक्सैलिक मेलोनिक, दो कार्बन बीच में तो ये एस होगा। इस कंपाउंड का नाम है सक्सिनिक एसिड, ठीक है। इस कंपाउंड का जो नाम है that is succinic acid. तो स्टूडेंट ये सिंपल कंपाउंड्स के लिए, सैचुरेटेड के लिए, मगर यहां देखो कार्बन और कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है, और डबल बॉन्ड है तो जीआई शो कर रहा है। इस कंपाउंड का नाम है मैलेइक एसिड, और इसका जो ट्रांस आइसोमर होगा उसका नाम होगा फ्यूमेरिक एसिड। आगे देखते हैं। तो इसकी जब हम हीटिंग करते हैं तो इससे क्या होता है, वाटर का लॉस हो जाता है, और जो प्रोडक्ट यहां पर बनता है that is anhydride, ठीक है। वाटर का क्या होगा, लॉस हो जाएगा, और इस प्रोडक्ट को हम बोलते हैं maleic, maleic anhydride. So this product is very important. Maleic acid से क्या बनेगा, मैलेइक अनहाइड्राइड, ठीक है। दो कार्बन एटम बीच में है, लॉस ऑफ वाटर। यहां पे भी दो कार्बन एटम बीच में है तो वाटर का ही लॉस होगा, बट ये कंपाउंड डिफरेंट है क्योंकि यहां डबल बॉन्ड मिसिंग है। This is known as succinic acid, ठीक है। नेक्स्ट अपन देखें तो ये फिफ्थ क्वेश्चन में दोनों सीओएच सेम साइड में थे, ये सिस था। सिक्स क्वेश्चन में दोनों सीओएच ऑपोजिट साइड में है, और ये जो कंपाउंड है ये क्या है, ट्रांस है, और इसको हम बोलते हैं फ्यूमारिक एसिड। तो स्टूडेंट्स यहां पर जब हम हीट करेंगे तब भी इसमें H2O का लॉस नहीं होगा। तो इतना रटने से काम नहीं चलेगा कि H2 का लॉस होगा। अगर हम इसमें H2 का लॉस कराते हैं तो इस कार्बन को इस कार्बन से कनेक्ट करना पड़ेगा, जबकि दोनों अपोजिट डायरेक्शन में, और अपोजिट डायरेक्शन में होने की वजह से यहां पर हीटिंग इफेक्ट से वाटर का लॉस नहीं होगा। तो ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि मैलेइक एसिड हीट करने में वाटर का लॉस करता है और अनहाइड्राइड बनाता है, मगर फ्यूमेरिक एसिड पर हीटिंग करने पर कोई वाटर का लॉस नहीं होता है, ठीक है। It is quite important. अगर यहां सिंगल बॉन्ड होता तो काम बन जाता, क्योंकि सिंगल बॉन्ड होता तो रोटेशन हो जाता, और रोटेशन हो जाता तो दोनों COH COH same side में आ जाते।
इस क्वेश्चन को देखें हम, सेवेंथ क्वेश्चन को, तो जो भी हमने अप्लाई किया उसके अकॉर्डिंग दोनों COH के बीच में वन टू थ्री कार्बन है, और जब जीरो या वन होते हैं तो CO2 का लॉस होता है, और टू या थ्री होते हैं तो H2 का लॉस होता है। ये ट्रिक हमने बनाई थी। यहां पर कितने कार्बन हैं? एक दो तीन कार्बन। तो यहां पर जो लॉस होगा वो वाटर का होगा, H2 का होगा, और जो प्रोडक्ट यहां पर बनेगा वो ये बनेगा। This should be the answer, ठीक है। और H2 का यहां से लॉस हो जाएगा, ठीक है। तो इस डाइकार्बोक्सिलिक एसिड में वाटर के लॉस से अनहाइड्राइड बनेगा। ये ध्यान रखना बेटा, आप लोग दोनों COH के बीच में काउंट कर लो कार्बन, एक दो तीन, तो दो या तीन है तो वाटर का लॉस, जीरो या वन है तो CO2 का लॉस। और एक क्वेश्चन हम करते हैं जिसमें कार्बन एटम फोर है या फाइव है। जैसे हमने क्वेश्चन देखा दो COH है, हीटिंग दिया हुआ है, कार्बन काउंट करें वन टू थ्री फोर, तो हम जानते हैं जीरो वन से CO2 का लॉस, टू थ्री से वाटर का लॉस, फोर और फाइव से दोनों का लॉस होगा, ठीक है। तो यहां पे कितने कार्बन है? वन टू थ्री फोर है, तो CO2 का भी लॉस होगा और H2O का भी लॉस होगा। CO2 का लॉस हम करा दें, यहां से CO2 बाहर कर दें, H2O का लॉस करा दें, यहां से हम H निकाल लें और यहां से OH निकाल लें, और जो बचा हुआ है उसको कनेक्ट कर दें। तो वन पोजीशन से सब कुछ जा चुका है, CO2 और H, तो वन पोजीशन को किससे कनेक्ट कर दें हम? फाइव से। और फाइव से आप कनेक्ट करोगे तो साइक्लिक क्या बन जाएगी? रिंग बन जाएगी। सो फाइव से हमने कनेक्ट किया वन, आप देखो मैंने मार्किंग कर दी। सो वन से कनेक्टेड है टू, फिर थ्री, फिर फोर, फोर से कनेक्टेड है फाइव। अब फाइव वन से भी कनेक्ट हो जाएगा, तो यहां पर हमको मिल जाएगा साइक्लोपेंटेनॉन। मतलब हम ये बोल रहे हैं कि इसमें साइक्लिक कीटोन बनेगा। अगर यहां पर चार कार्बन एटम बीच में ना होते, पांच होते, तो भी क्या होता, CO2 और H2O दोनों का लॉस होता, और यहां पर भी साइक्लिक रिंग बनती। मगर अब पांच की नहीं बनती, कितने की बनती? सिक्स मेंबर की बनती। तो हमारे जो प्रोडक्ट मिलता वो क्या मिलता? साइक्लोहेक्सेनॉन। तो जहां पर भी दो COH वाले मॉलिक्यूल में हीटिंग इफेक्ट देखो तो आप बीच में कार्बन काउंट कर लो, जीरो या वन है तो CO2 का लॉस हो जाएगा, टू या थ्री है तो H2O का लॉस हो जाएगा, फोर या फाइव है तो फिर दोनों का लॉस हो जाएगा, CO2 का भी और H2O का भी, ठीक है। तो इस तरीके से हमें क्वेश्चंस को प्रोसीड करना है। Okay students, happy learning, thank you very much.
For detailed videos, daily practice problems and live chat, visit academy.amazon.in or download the app.